हरे कृष्णा, राधे राधे दोस्तों। वैशाख मास की पूर्णिमा कब है? वैशाख मास की पूर्णिमा की कथा हम इस वीडियो में आज आपसे शेयर कर रहे हैं। मित्रों, वैशाख मास की पूर्णिमा पर भगवान विष्णु जी और माँ लक्ष्मी जी की पूजा की जाती है। हर महीने शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि के अगले दिन पूर्णिमा आती है। इस बार वैशाख माह की पूर्णिमा 23 मई को है। मान्यता है कि पूर्णिमा पर दान पुण्य करने से जातक को 32 गुना अधिक शुभ फलों की प्राप्ति होती है। पूर्णिमा के दिन श्री हरि और माँ लक्ष्मी की आराधना करने से व्यक्ति की हर इच्छा पूरी हो जाती है और जीवन में खुशियों का आगमन होता है। यदि आप भी वैशाख पूर्णिमा का व्रत रख रहे हैं तो पूजा के दौरान vaishakh Purnima व्रत का पाठ करें और कथा सुनें। कथा इस प्रकार है मित्रों, पौराणिक कथा के अनुसार धनेश्वर नाम का एक अमीर इंसान था, लेकिन उसके कोई भी संतान ना थी, जिसकी वजह से वह बहुत ही दुखी रहता था। एक बार एक साधु महात्मा से उसकी मुलाकात हुई। उन्होंने धनेश्वर को वैशाख माह में पड़ने वाली पूर्णिमा का व्रत करने की सलाह दी। वैशाख मास की पूर्णिमा पर व्रत करो, रात के समय चंद्र भगवान की पूजा कर अर्घ देकर व्रत का पारण करो। इसके बाद धनेश्वर ने अपनी पत्नी के साथ पूर्णिमा का व्रत किया। भगवान श्री हरि विष्णु जी, माँ लक्ष्मी जी की विधिवत पूजा की। रात को चंद्र भगवान की पूजा कर अर्घ देकर व्रत पूर्ण किया। इस व्रत के पुण्य प्रताप से कुछ ही दिनों के बाद धनेश्वर की पत्नी गर्भवती हुई और नौवें महीने उसे सुंदर पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई। तभी से वैशाख पूर्णिमा का व्रत करने की शुरुआत हुई। सब लोग पुत्र प्राप्ति के लिए, सुख समृद्धि के लिए vaishakh Purnima का व्रत करते हैं और इस दिन दान करना चाहिए। दान में आप मिट्टी के घड़े में जल भरकर उसके ऊपर फल रख के और दक्षिणा रख के किसी भी मंदिर में ब्राह्मण को अवश्य ही दान करके आएँ। इससे बत्तीस गुना फल प्राप्त होता है और घर में सुख समृद्धि शांति होती है, जीवन के कष्ट दूर हो जाते हैं। इस तरह से मित्रों, vaishakh Purnima 22 मई को शाम को शुरू होगी और 23 मई की शाम तक रहेगी। ऐसे में vaishakh Purnima का व्रत 23 मई को रखा जाएगा। हमारी तरफ से आप सभी को vaishakh Purnima की हार्दिक हार्दिक बधाई। यदि आपको यह व्रत कथा और जानकारी अच्छी लगी है तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें। कमेंट बॉक्स में जय विष्णु भगवान अवश्य लिखें।